Hi friends, आज आपके लिए फिर से और एक वीडियो लेकर आया हूँ मैं। देखिए, इसका जो प्रॉब्लम है, ये पैनासोनिक का 39 इंच का टीवी है और इसमें बर्निंग मोड का प्रॉब्लम है। देखिए, जो red green blue white and black, ये पांच कलर का स्क्रीन आपस में चेंज हो, हो रहा है। देखिए, इसका 39 इंच का पैनल है पैनासोनिक का, और इसका जो प्रॉब्लम है आर जी बी चेंज हो रहा है आप ही आप। तो इस केस में आपका जो रिमोट है वो भी कुछ काम नहीं करेगा, इवन आपका जो पावर बटन है वो भी कुछ नहीं काम करेगा। और रिमोट में इतने सारे बटन्स है, उसके अंदर कोई भी एक भी बटन आपको काम नहीं करेगा। ठीक है फ्रेंड्स, इस प्रॉब्लम में जैसे कि रिमोट ही काम नहीं कर रहा है, इस तरह आपको लगेगा। तो इस प्रॉब्लम को आज हम सॉल्व करेंगे बहुत ही सिंपली, बस एक ट्रिक्स के मदद, मदद से। एक्चुअली क्या होता है कि इसका जो सॉफ्टवेयर में जो बर्निंग मोड होता है, वो बर्निंग मोड किसी कारण ऑन हो जाता है, तो इस तरह का प्रॉब्लम आपको देखने को मिलता है। कभी-कभी इसका जो मदरबोर्ड है वो चेंज करने पर भी इसका इस तरह का प्रॉब्लम दिखा जाता है। ठीक है, तो हम इसको सॉल्व करेंगे, बहुत ही सिंपल है इसका सॉल्यूशन। आप देखेंगे तो आप भी कर पाएंगे। आप अगर टेक्निकल पर्सन हो या नॉन टेक्निकल पर्सन हो, सभी के लिए ये वीडियो काम करेगा। देखिए, इसका जो पावर बटन है सब लास्ट में दिया है, उसको जा आपको एक बार प्रेस कर देना है। देखिए, इसका जो सब लास्ट में पावर बटन है, ठीक है, ये पावर बटन है, इसको प्रेस कर देना है। देखिए, हम आपको प्रेस करके दिखाता हूँ। देखिए, इसका अभी भी रेड ग्रीन ब्लू हो रहा है, हम इसको प्रेस करेंगे। देखिए, जैसे हम प्रेस कर, करेंगे तो उसका जो सेट ऑफ हो गया है। ठीक है, और इसका जो रेड लाइट आप देख पा रहे हैं, रेड लाइट जल रहा है, ये स्टैंड बाय मोड में चला गया। और आ, अभी हम रिमोट से इसको ऑन करेंगे। आप देखिए, रिमोट भी अब काम कर रहा है। ठीक है, यानी आपका जो बर्निंग मोड है वो ऑफ हो गया है और इसका जो पैनासोनिक लोगो आ गया, उसका पिक्चर भी आ गया है। तो आपका जो प्रॉब्लम है वो सॉल्व हो गया है। तो इस तरह इस बर्निंग मोड को सॉल्व किया जाता है, इस तरह प्रॉब्लम को।
इस ट्रिक्स हर कोई एलईडी में काम नहीं करेगा फ्रेंड्स, इसके अलग-अलग एलईडी में अलग-अलग ट्रिक्स हैं। तो ये जो ट्रिक्स है बहुत ही कॉमन ट्रिक्स है, ये बहुत एलईडी में काम करता है। फ्रेंड्स, ये वीडियो अच्छे लगे तो एक लाइक कर दीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए अगर सब्सक्राइब नहीं किया है तो। तो फ्रेंड्स, आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।